इस वीडियो में हम देखेंगे GST के बारे में जिसे हम goods and services tax कहते हैं, उस related सारी information हम जानेंगे क्या है GST, IGST किसे कहते हैं, SGST, CGST क्या है, अच्छे से समझेंगे, साथ ही साथ ये देखेंगे कि अभी जो GST की दरें नई लागू हुई है, वो कौन से product पे या कौन से services पे कितन सकें, चले start करते हैं आज की वीडियो, तो GST को अगर हम आसानी से समझना चाहें, तो government of India के दोरा जो जारी presentation था, उसके तहत में आपको समझाना चाहूँ, जैसे यहाँ पे आप देखेंगे, तो आपको corner में एक logo दिख रहा होगा, जिसमें लिखा है one nation, one tax and one market, मतलब एक देश, एक tax, एक market, कहीं भी आप पूरे देश में कोई विवस्तु खरीदेंगे, आपको पूरे देश में वो एक ही कीमत पे मिलेगी, यही लक्ष है GST का, तो GST को आप समझ गये होंगे, कि यहाँ पे पहले हम देखते थे कि जो taxes थे, वो हर एक राज्य में अलग-अलग ह हुआ करते थे, और राज्य के कुछ अपने tax होते थे, और Central Government के कुछ अपने tax होते थे, जैसा कि यहाँ पे दिख रहा होगा आपको, कि Central Excise Duty होती थी, Extra Duties होती थी, Service Tax, सर्चार, SIS, और State के वैट अपने होते थे, Purchase Tax, Entertainment Tax, सब कुछ होता था, और जैसे अगर Central Government की बात करे तो यह तो पूरे देश के लिए आपका सेम रहेगा, लेकिन अगर State की बात करें, तो वैट देखते थे, हम हर एक राज्य का अपना अलग-लग होता था, कहीं 14% होता था, कहीं 18%, कहीं 20%, तो यह आपको अलग-लग देखने को मिलता था, और इसी वैट के Difference की वज़ा से, कुछ लोगों को ऐसा लगता था, कि अगर हमको साथ रुपए में किसी राज्य से कोई वस्त मिल रहे तो हम 12 रुपए में क्यों खरीदें, जैसे अगर दो पडोसी राज्य हैं, वहीं पर एक वस्तु बारा रुपए में खरीज़ने की वजाए, अगर वो बॉर्डर पार क पड़ते थी, अगर आप एक बिजनेस चला रहे हैं, तो आपको different तरह के taxes भरने पड़ते थे, तो ये सब जंजट से बचने के लिए Central Government की कोशिश थी, 2006 से ये चल रहा था, लगभग 10-11 साल हो गये है, GST को अभी इस सो रूप में आने में, जो अभी बिल की रूप में साम अगर यहां पे GST कर दिया गया किसी वस्तू पे 10% तो आप चाहे उसे उत्तर प्रदेश में खरी दें, चाहे मध्य प्रदेश में खरी दें, चाहे केरला में खरी दें, कहीं भी आप उस वस्तू को खरी देंगे, वो क्या होगा, उतने ही पैसे का मिलेगा, अगर कोई वस् कि हर जगा सेम प्राइस पर वबस्तु आपको मिलेगी तो यहां पर थोड़ा सा सिंप्लिफिकेशन हो जाता है हमारे लिए भी समझना असान हो जाता है और टैक्स को लेकर करके जो इतनी प्रॉब्लम्स होती थी कि पहले भर दिया है टैक्स फिर आपको भरना है ऐसा करना है वो सब चीजें भी solve हो जाती है यह तो एक simple layman language मैंने आपको समझाया है कि GST होता क्या है ठीक है और इससे क्या आपके फायदे होंगे क्या परणाम निकलेंगे डीटेल में इससे आपको समझना है तो आपके समझने में एक वीडियो रखने जा रहा हूं वो वीडियो जार थे हस्मुक अडिया उन्होंने इस वीडियो में बहुत ही अच्छे से समझाया है GST के बारे में GST क्या है क्यों इसे लगाया गया है कितने टाइप से जैसे हम देखते हैं IGST ठीक है CGST क्या है और यहां पर सेंटर और स्टेट के बीच में कितना परसेंट का बटवारा होग वो सारी चीज़ें आपको इस वीडियो के माध्याम से बहुत ही अच्छे से समझ में आ जाएंगी तो मैं चाहूंगा कि आप सबसे पहले वो वीडियो देखें थोड़ा सा लंबा वीडियो है और आपको समझना है GST के बारे में डीटेल में ताकि आप हर एक प्रश्ण का प्रशंट लग रहा है वो मैं बताता हूं तो ध्यान से देखिए वीडियो समझने का प्रयास करिए बहुत ही अच्छा आपको समझ में आ जाएगा Goods and Service Tax यानि GST आज इसकी सारे देश में चर्चा है क्योंकि इससे सम्मनित एक विदियक संसत में पारित हो चुका है और कहा ये जा रहा है कि स्वतनतता प्राप्ती के बाद से ये सबसे बड़ा Tax Reform है और ये Tax Reform के देशा में मील का पत्थर साबित होगा इसके बहुत ही सुखद दूरगामी परिणाम होंगे देश की अर्थ्वेवस्ता तेजी से आगे बढ़ेगी जन सामाने को भी इसमें लाब होगा क्योंकि टैक्स का भारुस पर कम होगा एक देश एक कर एक बाजार बहुत सारे सवाल हम सभी के जहन में हैं और इन्ही सवालों का जवाब जानने के लिए आज हमारे बीच में है डॉक्टर हस्मुक अडिया जो की राजस्वसचेव हैं भारत सरकार में तो आईए हम उनसे बात करते हैं बहुत-बहुत स्वागत ह आपका डॉक्टर रडिया आज के इसकारिक्रम में सबसे पहले तो यह बताईए कि GST क्या है और यह कैसे काम करेगा अभी तक जो देश में वस्तूओं के उपर चीजों के उपर और जो सर्विसिज हैं सेवा के उपर अलग-अलग प्रकार के टेक्स लगे हुए थे वो इत वेल्यू ऐड़ टेक्स हैं पुडाने जमाने में इसको सेल्स टेक्स कहते हैं अब वेट बीना जाता है उसके लावा एंटरेटेंडमेंट टेक्स लगे है लगजरी टेक्स है और बहुत सारे बिन्न परकार के जैसे लोकल बॉडी टेक्स है ऑक्ट्रोई है इस तरह के यहां है तो यह सब टेक्स जो अलग अलग प्रकार से स्टेट और सेंटर लगाती है उसको इकठा करके एक ही टेक्स हर चीज और हर सेवा के उपर लगाने का यह प्रहतना है जी एस टी के नाम पे जो जी एस टी यह एक ऐसा सिंगल यूनिफॉर्म टेक्स है जो कि स्टेट और सेंटर एक साथ लगाएगी और जिसके अंदर बहुत सारे छोटे छोटे जो टेक्सिज है जो मैंने आपको नाम दिया वो सब टेक्सिज इसके अंदर मर्ज हो जाएंगे कुछ टेक्सिज इसके बाहर रहेंगे जो स्पेसिप्कली अमने बताया है जैसे के इलेक्टरिसिटी ड्यूटी इसमें नहीं मर्ज होगा उसी तरह से जो स्टेंप ड्यूटी जो की रजिस्टेशन और प्रॉपर्टी के उपर होता है वो इसमें नहीं सामिल होगा लेकिन इसको छोड़के बाकि सब टेक्सिस जो है इसमें मर्ज हो जाएंगे। यह बताए कि CGST और SGST और IGST यह तीनों में क्या फर्ख है और क्या एक आदमी को तीनों भरना पड़ेगा और इसके अलग-अलग एक्ट्स क्यों है। CGST नाम अलग है क्योंकि Central Government को वो पैसा जाएगा, इसलिए उसको CGST बोलते हैं, Central GST is called CGST, दूसरा है SGST, उसका मतलब है State GST, टेक्स एक ही है, GST आपको एक ही बना पड़ेगा, लेकिन वो एक टेक्स जैसे कोई भी बिल आपका होता है, जैसे आप गए और आपने जूते खरीदें, तो जूते खरीदने के उपर जो भी मान लो उसके उपर 12% GST लग रहा है, तो आपको तो 12% ही बना है, लेकिन उसका एक पोर्शन SGST में जाएगा, एक पोर्शन CGST में जाएगा, तो 6% can go to Central Government, 6% can go to State Government, और आपने तो एक GST पे किया 12% का, लेकिन उसका विभाजन करने के लिए नाम अलग दिये हुए, SGST और CGST, कस्टमर को उससे कोई लेना देना नहीं है, वो बिल की मामला है, बिल में SGST 6%, SGST 6%, तो 12% आपका बिल बन जाएगा, जो IGST है, वो Interstate GST है, जब कोई Goods की Movement एक स्टेट से दूसरे स्टेट में होगी, तब जाके आपको SGST, CGST नहीं बना है, बड़ ये दोनों का Combination जितना है, उतना आपको IGST बना है, तो जैसे एक स्टेट में से माल दूसरे स्टेट में गया, तो वो IGST बढ़ के ही जा सकता है, माल वो, and that IGST will be equivalent to CGST plus SGST, वो दोनों मिलके जो टेक्स बनेगा, उतना ही IGST होगा, वो नाम के वास्ते उसको अलग कहते है, वो अलग इसलिए कहते हैं IGST उसको, कि वो Final Tax नहीं है, IGST एक Interim Tax है, IGST का उप्योग, जो आगे वाला व वो दूसरे व्यापारी ने खरीदा, तो उसके उपर उसने IGST बढ़ के, गुजरात में IGST बढ़ के, फिर वो माराष्ट को बेजा, अब माराष्ट में अगर वो माल बेचा जाएगा, तो उसके उपर वो व्यापारी को SGST, NCGST दोनों बरना पड़ेगा, तो वो बरने के ल जाएगा, which means कि IGST final tax नहीं है, IGST सिर्फ बीच का tax है, जो कि ultimately consumer के उपर नहीं जाएगा, वो बीच की arrangement है, finally consumer के उपर जब बिल बनेगा, तो उसमें IGST का नाम आएगा ही नहीं, उसमें तो वही लगेगा, CGST 6% या SGST 6% या CGST 9%, SGST 9%, 18% या जो भी rate decide कर है सरकार, तो उस तरह स वो CGST, SGST का division है, और IGST तो interim tax है, तो GST के अंदरगत बस्तूओं और सेवाओं के जो credit है, उसका cross utilization हो सकता है क्या है, यस, वहीं उसका फाइदा है, जो GST का main फाइदा है, आज cross utilization नहीं हो रहा है, आज की जो tax system है, जैसे किसी एक माल का उतपादन हुआ, उसके उपर हमने exercise duty लगा दी, अब वो exercise duty भरने के बावजूद, वो माल जब किसी state में जाके बेचा जाएगा, तो उस state का VAT लगता है, वेट लगता है, और वो वेट जब भरने जाएंगे, तब exercise duty की credit नहीं मिल देगे, उसको, वो input tax credit नहीं मिल देगे, exercise duty, क्योंकि exercise duty सेंटल गवर्मेंट का state tax है, और वेट जो है, वो state government का है, तो दोनों का जो cross utilization नहीं हो रहा है, उसी problem को दूर करने के लिए, GST नाम का एक single tax बनाया जा रहा है, कि अगर किसी एक ही माल के उपर आपने पहले वाले stage में कोई भी tax बढ़ा है GST, तो उसके बाद दुबारा उसका जब resale होगा, तो उसकी input tax credit आपको मिलेगी और आपकी total liability में घटावा होगा, बहुत बड़ी बड़ी बाते हम लों कर रहे हैं, लिकिन मान लीजी कि मैं एक चोटे कारोबारी हूँ, मैरा एक beauty parlor है और मैं एक लाग रुपे महीना कमाती हूँ, या कोई मिस्त्री है, तो क्या उसे भी इन सब जन्चट में पढ़ना होगा, उसे भी इस सब tax दीना होगा, उसके बारे में आप कुछ बताइए, क्योंकि बहुत सारी बाते हैं इस तरह की उठ रही हैं, दीकि ऐसा है, कि GST की liability trader के उपर आती है, जो final retail में जो माल बेशता है, या जो departmental store में लोग माल बेशते हैं, जो final consumption stage पे आएगा, और उससे पहले वाले लोगों नो जो बढ़ा है, उसका input tax edit मिल जाएगा, तो लेकिन इसमें जो छोटे कारोबारी वाले लोग है, उनके लिए एक exemption limit है, वो exemption limit सायद 25 लाग तक fix होगी, अभी state और center के बीच में इसके बारे में एक गहन चर्चा चल रही है, क या 20 या 25 लाग तक की limit होगी, तो इसका मतलब यह है कि अगर आप कोई छोटे व्यावसाई है और आपका सालाना, एक साल का turnover, turnover means total आपकी जो income है उस service में से, या उस manufacturing में से, या उस व्यापार से, अगर total turnover आपका 25 लाग से नीचे का है, तो फिर आपको ये GST भरना नहीं हो केट के लिए अलग जवाब दे ही होगी और केंद्र के लिए अलग जवाब दे ही होगी? देखे ऐसा है कि लोग ये समझ रहे है कि GST में दो authority tax करेगी, CGST, Central Government, SGST, State Government, ऐसा नहीं है, जो व्यापारी है उसके लिए तो एक ही registration है, एक ही return file करना है, और उसकी जो भी आगे की क GST का act Parliament पास करेगी, वैसा ही copy, ditto, वो act state assembly भी पास करेगी, तो जो power to tax वो दो अलग-अलग act में से हमको मिले है, लेकिन उसकी जो पूरी procedure है वो uniform है, एक व्यापारी दोनों authority में अलग-अलग registration नहीं करवाना है, उसको एक ही registration करवाना है, एक stage पे, उसके बाद return भी single file करना है, और return file करने के बाद, वो computer will decide कि CGST का person क्या है, HGST का क्या है, उस तरह से स्टेल government को एक हिस्सा चला जाएगा, जो पैसा उसने बढ़ा, और एक state government को चला जाएगा, तो व्यापारी के लिए ये कोई उलजन नहीं, फिर उसके बाद return उसने file किया, return file करने के बाद, लोग ये power दिया जाएगा, कि एक व्यापारी के साथ, वही एक authority उनके साथ deal करेगी, तो अगर आपको कोई notice दी जाती है, अगर आपने return में कोई गड़बर किया है, तो वो notice देने का अधिकार, या तो state government को दिया जाएगा, S&L को, दोनों को एक साथ ही अधिकार नहीं मिलेगा, तो आपके लिए तो single authority होगी, एज़े व्यावसाई के लिए, एक व्यापारी के लिए, तो सिर्फ एक authority के साथ deal करने का होगा, आपने अभी return की बात किया, तो सबसे फ़रती बताएगी, registration किसी व्यापारी को करना है, वो कैसे करेगा, हुफतान करना है, तो कैसे करेगा, औ return फाइल करना है, तो इसकी थोड़ी सी procedure आप समझाएए जरा, अभी देश में जिन लोगों ने वेट में registration लिया हुआ है, और जिन्हों ने service tax का registration लिया हुआ है, exercise का registration लिया हुआ है, उनको कोई नया registration लेने की जरूद नहीं पड़ेगी, उनका जो data है वो हमारे पास है उल इसी एक state में लोगों ने अपना वेट रिजिस्टेशन लिया है, तो उनको फिर से दुबार रिजिस्टेशन ही प्रोसेजर नहीं करनी है विकास GST आ रहा है, उनका पूरा data हमरे पास आ जाएगा computer में, GST में, वो data जब migrate हो जाएगा, तो उसके बाद एक सायद उनको email जा आपको इतनी additional information अमको देनी होगी, आपका registration चालू रखने के लिए, उसके लिए एक अवदी दी जाएगी, एक समय दिया जाएगा, और वो basic information दो तीन चीजे जो है, वो उनसे माग ली जाएगी, और वो जब पत्रा आये तो वो online वो information दे पाएगे, उसके लिए उनको कोई office में जाने की ज़रूद नहीं है, पूरी registration की प्रक्रिया online है, जो पुराने है, उनका online data automatic आजाएगा, और उनको एक number दिया जाएगा, पासवर्ट दिया जाएगा, वो number और पासवर्ट से वो अपना website का, अपना account खोलेंगे, अपनी सब details देख पाएंगे, उसमें address change करना ह है, partners का नाम change करना है, तो वो सब चीज online कर सकते हैं, अपने आप change कर सकते हैं, अपने login और पासवर्ट दाल के, वो करने के बाद उनका data ठीक हो जाएगा, और जो नए वाले है, जो की बिलकुल नहे तरीके से अपना business पहली बार कर रहा है, जो अभी तक वेट में registered नहीं है सर्विस टेक्स में भी नहीं है, exercise में भी नहीं है, तो उन लोगों को अलग से registration online करना पड़ेगा, simple registration है, वो registration online करने के बाद तीन दिन में अगर उनको कोई objection नहीं आता है, department की तरफ से, तो automatic मान लिया जाएगा कि उनका registration हो चुका है, और उनको एक number मिल जाएगा तीन दिन में, इस तरह के एक simple registration procedure है, registration करने के बाद आपका जो पूरे महिने का जो कारोबार है, मानलो April महिना सुरू हुआ, तो April महिने में आपने जितने transaction किये है, उसके उपर आपने जो tax collect किया लोगों से, वो tax collect करने के बाद आपको उस महिना पूरा होने के बाद next month में एक तारिक निश्चित होगी, सायद 20 तारिक या ऐसा कुछ, तो 20 तारिक तक में आपको वो पैसा सरकारी treasury में जमा करा देना है, और साथ-साथ आपको एक return जो कि आपने किस-किस को माल सप्लाई गिया, वो return आपको बना पड़ेगा 10 तारिक तक महिने की, और वो सब return फाइल करना है, लेकिन मैंने जैसे पहले समझाया, कि छोटे कारोबारी तो इसमें से आउट ही है, इसलिए छोटे लोगों को चिंदा करने की जरूद नहीं है, 25 लाग से उपर वाले अगर कारोबारी होंगे, तो उनको ये computer में करना भी बहुत आसान है, उसके लिए अलग-अलग program भी accounting के मिल रहे है, बार software मिल रहे है, जो कि वो उसमें record रखेगा आपने transaction की, और वो सब transaction automatically एक दिन में switch दबाने से computer में upload हो जाएंगे, सब transaction, तो इस तरह से return बना है, supplies का, क्या आपने किस-किस को supply किया, उसका करना है, जो दूसरे लोगों ने supply के transaction input किया है, उसके आधार पे automatic आपके account में आ जाएगा, और फिर वो आपको अलग से करने की जरोद नहीं पड़ेगी, 15 तारिक तक, फिर ये supply and purchase दोनों के आधार पे आपका एक return बन जाएगा, वो भी automatic हो जाएगा 20 तारिक तक, तो 20 तारिक तक computer में ही आपका return तयार हो जाएगा, और उसमें अगर आप आप देख सकते हैं कि मेरे return में कोई चूट तो नहीं गई न, चूट गई है कोई purchase या sale का transaction तो 20 तारिक तक आप उसको ठीक कर सकते हैं, उसके बाद उसको आप आगे बढ़ा सकते हैं, तो इस तरह का electronic IT-based system है, जिसमें हर transaction की जानकारी आएगी computer में, और transaction मेंच भी हो जाए हैं, तो सही-सही मात्रा में लोगों ने text बढ़ा है कि नहीं, वो हम पकड़ पाएंगे, तो IT की बहुत महत्व पुन भूमी का है, इसमें IT का बहुत महत्व है, लेकिन IT इतना simple बना दिया हमने, कि किसी छोटे से छोटे व्यापारी को भी इसमें कोई तकलीम नहीं होगी, एकदम सरल प्रकार का software है, उसको फाइल करने की विदी भी इतनी है, कि अगर कोई घर में कोई एक यंग लड़का जो दसवी पास है, वो भी अगर उसको सीख ले तो वो अपने आप return फाइल कर सकता है, ये पताईए कि ease of doing business की बात हो रही है, कि आप भारत के किसी भी कोने म हूँ, आपके लिए business करना कोई बहुत मुश्किल काम नहीं है, तो इस पर कुछ कहना चाहेंगे, देखिए ये GST जो है उससे काफी सुविदा business को हो जाएगी, क्योंकि अभी जैसे एक state से दूसरी tax में जब माल जा रहा है, तो उसके उपर एक central sales tax भी लगता है, और वो central sales tax जो है, उसके उपर फिर आपको input credit नहीं मिल रही है, ये next state में, तो ये CST अड़ जाएगा, CST अड़ जाएगा, तो border के उपर जो checking करने का एक move था, कि हर state चाहता है कि भे हमारा state का माल जब बार जा रहा है, तो अगर उसने सिर्फ CST 2% बढ़ा है, तो माल actually export होना चाहिए तो border पे check होगा, truck को खड़ी करेंगे, पूछेंगे कि भे है आपने CST पर आया तो आपका माल गया की नहीं गया, उसका इसाब किताब पूछेंगे, सब कागस पूछेंगे, तो ये सब खतम हो जाए, जहाँ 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 ओक्ट्रो ये, ओक्ट्रो भी abolis हो जाएगी, त तो truck का जो moment है वो एकदम आसान हो जाएगा, जो दोनों state के border के बीच में, या किसी city के अंदर enter करने के time जो check post है, वो check post पे जो घंटो बर truck खड़ी रहती थी, वो सब कम हो जाएगी, और उसके कारण जो moment of goods एकदम आसान हो जाएगे, पिर दूसरा ये है कि क्यूंकि पुर कि दूसरे state में डालू, आपको जहां मरजी factory डालिये और जहां मरजी माल बेचिये, हर जगर tax का rate एक है, जहां आपकी factory है उस state का rate आपको देखने के जरूत नहीं है, और जहां माल बेचना चाते है उस state का भी rate की देखने के जरूत नहीं है, तो उस हिसाब से businessman के लिए एक कहीं संशय ना हो, कि उनके hit मारे जा रहे हैं, या उनके income मारे जा रहे हैं, तो उनहीं कैसे compensate करेंगे हम, दिखे उसके लिए हमने राज्यों को पूरी constitutional amendment में ही हमने उनको एक guarantee दी है, कि किसी भी राज्य को अगर 5 साल तक नुकसान होगा, जो अभी कमा रहे उसमें, तो उस में हम उसको compensate कर देंगे, central government, तो इसलिए राज्य को कोई चिंता नहीं होनी चाहिए, चिंता होनी चाहिए तो central government को होनी चाहिए, कि ये GST लागू करने के बाद central government के पास इतने resources आएंगे, जो कि हमारा अभी का budget की पूरती कर दे, उसके अलावा हमरे पास इतने पैसे बच किस तरह से फायदे होंगे, आपने कारोबारियों की बात की, राज्य को क्या फायदा होगा, केंद्र को क्या होगा, और सबसे बड़ी बात उपभोगता को क्या फायदा होगा, करों की कमी की बात हम सुन रहे हैं, तो इसके बारे में कुछ रोशनी डालेंगे? देखिया मैंने जैसे बताया कि व्यापारियों को क्या फाइदा होगा कि इस अब डूइंग बिजनेस हो जाएगा सरकार को ये फाइदा होगा कि जो टेक्स का इवेजन आज हो रहा है उसमें रोक लगेगी तो ये उमीद की जा रही है कि इसमें कंप्लाइंस बढ़िया होगा इसलिए राज्यों की और केंदर की हामदानी बढ़ेगी सिर्फ टेक्स की चोरी को कम करने से टेक्स को रेट बढ़ाने से नहीं और कंजूमर को ये फाइदा होगा कि जैसे आज है अलग-अलग प्रकार के टेक्स है और कुल मिला के तो एक चीज के उपर 30-32 परसं तक चला जाता है टेक्स आज की तारीक में तो जैसे अलग-अलग टेक्स है वेट है, एक्साइज जूटी है, सर्विस टेक्स है, लगजरी टेक्स, एंटरेटेंटमेंट टेक्स ये सब मिला कि टोटल जो इंसिदेंस ओप टेक्स है एक आइटम के उपर वो 30% तक भी है कुछ-कुछ कॉमडिटी में तो जब GST आएगा तो ये अलग-अलग टेक्स खतम हो जाएंगे और on the whole हम ये उमीद करते हैं कि ज़्यादा तर आइटम के उपर टेक्स का जो बड़न है वो कम होगा टेक्स कलेक्षिन और टेक्स एड्मिस्टेशन में दख्शिता आएगी ऐसी बात सुनने में आरही है तो भारत सरकार इसे कैसी एड्मिनिस्टर करेगी एक तो ये पूरा सिस्टम है आदमियों के उपर निरवर करने के बदले में technology के उपर depend करेगा so उससे definitely system में एक efficiency आएगी दूसरा की administration में जो officers involved है उनकी भी अच्छी तरह से training की जा रही है ताकि ऐसा नहीं हो कि भी लोगों को कोई गलत प्रकार की harassment हो इसके सब नियम कानून सब अलग होंगे तो हम staff की भी training कर रहे हैं और लोगों को समझाने के भी module हमने बनाएं के लोगों को प्रसासित करने के लिए भी कुछ training module हम बनाएंगे YouTube में डालेंगे, social media में डालेंगे चोटे-चोटे clips डालेंगे और जहां-जहां संभव होगा हमारे officers हर city में town hall में meeting करेंगे व्यापारियों को समझाएंगे इसके लिए भी हमने एक व्यापक अभ्यान का भी एक प्रबंद इसमें किया है जो की December के बाद बहुत जोर-जोर से शुरूओगा लोगों को समझाने का जो प्रबंद है तो December से लेके March तक में हम पूरी जगह जाएंगे और लोगों को समझाएंगे कि यह GST क्या है आपको कैसे कंपलाई करना है आयात जो राज्य से राज्य में होगा उसमें किस तरह से कर लगाए जाएगा अभी जब कोई माल विदेश से आता है देश के अंदर तो उसके ऊपर Custom Duty तो जैसे लग रहा था वैसे लगहाँ Custom Duty GST में सामिल नहीं हो रहा है Custom Duty अलग है बट Custom Duty के अलावा वहां हम लोग एक छोटा सा पॉरसन लगा रहे थे CVD जो Excise Duty के बदले में लगाते है जैसे मैं जूते अगर बाहर से लाता हूँ इंपोर्ट करता हूँ और जूते के उपर गर देश में एक्साइज डूटी बारा परसंट है तो जो विदेश चे माल आता है उसके उपर काउंटर वेलिंग डूटी बारा परसंट के लगेगी विचिस टू कॉंपनसेट फॉर एक्साइज डूटी और स्टेट के जो टेक्स से वो अलग है यहां लेकिन वो इंपोर्ट के उपर नहीं लग रहे थे अभी तक कुछ केस में हम एक S.A.D. के नाम पे स्पेशल एडिशनल डूटी के नाम पे स्टेट टेक्सिस के बदले में चार परसंट ले रहे थे कुछ केस में लेकिन पूरी तरह से स्टेट का वेट जो है वो इंपोर्ट के उपर नहीं लग रहा था अब जब कोई माल आयात होगा तो उसके उपर IGST लग जाएगा जो भी IGST का रेट होगा उस आइटम का सो IGST का रेट भी आइटम वाइज अलग अलग होगा कोई आइटम पे 18% होगा कोई पे 12% हो सकता है कोई पे 24% या जो भी उसका रेट है जो रेट डिसाइड होगा वो GST काउंसिल जो डिसाइड करेगी तो वो रेट के हिसाब से IGST लग जाएगा और वो IGST लगने के बाद वो इंपोर्ट होने के बाद वो जब भी देश में बेचा जाएगा तो उसके उपर जो CGST और SGST की liability आएगी उसमें से जो विदेश से माल आया तब IGST जो लिया उसका input tax credit मिल जाएगा तो एक तरह से एक single chain बन जाएगी और उसमें double taxation नहीं होगा import के उपर तो उस तरह से इसमें एक सुईदा हो जाएगी आगे का क्या roadmap है क्योंकि बहुत आशाओं के साथ उमीदों के साथ हम इसकी और देख रहे हैं ये तो सही बात है कि कहा जा रहा है कि भारती अर्थ विवस्ता तेजी से आगे बढ़ेगी लेकिन अगर roadmap के बारे में कहें तो आप क्या कहना चाहेंगे हम जानते हैं कि कौन-कौन से area में हमको काम करना होगा उसका एक पूरा action plan बना हुआ है और वो action plan के इसाब से सब कुछ अभी तक तो ठीक ही चल रहा है हमने अपने action plan में 30 दिन का time रखा था state को ratify करने के लिए कि लोक सभा ने 8 August को पास किया तो 8 September तक हमको कम से कम 16 state का मिल जाना चाहिए ratification और उसमें अलड़ी 15 state का आ गया है एक और state का 2nd September को हो जाएगा तो उसमें हम लोग 5 दिन जल्दी चल रहे है 6 दिन जल्दी चल रहे है सब अभी तक तो time table ठीक चल रहा है हमको GST council की रचना करना है उसके लिए एक अपता रखा है वो हो जाएगा उसके बाद GST council में जो discussion करना है उसके लिए हमने दो मीना रखा है वो दो मीने का time भी वी हॉप की discussion में राजों के साथ अच्छे से हमारे सब मसले निपट जाए दो मीने में थोड़ा सा overtime काम करना पड़ेगा स्टेट और सेंटर को मिलके लेकिन दो मीने में अगर सब मसले निपट गए तो उसके बाद हम लोग फिर परल्लामेंट में अपना बिल पास करेंगे CGST का SGST का स्टेट गवर्मेंट पास करेगी और फिर CGST का एक्ट भी सेंटर कवर्मेंट पास करेगी और ये तीनों एक्ट पास करने के बाद वी अरेड़ी उसके बाद IT सिस्टम साइमिल्टेंसली चल रही है ट्रेनिंग आफ ओफ उफिसर्स का काम साइमिल्टेंसली चल रहा है करीफ साथ हजार आफिसर्स को ट्रेन करने का काम चल रहा है और वो सब साइमिल्टेंसली करने के बाद बाई फिबरुआरी वी हॉप तो बी रेड़ी कम्प्लीटली साथ साथ बिजनेसमेन को भी हम अपील कर रहे है कि आप भी अपना तैयारी कीजिए उनका जो ERP सिस्टम है IT सिस्टम है उसको GST के लिए तैयार करिए इस तरह का हम व्यापारियों को भी बिननती अपसे कर रहे है जो बड़े बड़े जो गुरू है उनको और वी होप कि वो लोग भी अपनी टाइम टेबल बनाके ये GST के लिए मार्चन तक तैयार हो जाए तो हमारी तो ये उमीद है कि देश में इतना बड़ा सुदार कि जिसके लिए देश ने 10 साल तक रहा देखा है अब उसमें और कोई विलम नहीं हो तो केंदर सरकार की तरफ से हमारी पूरी तैयारी है हम committed है इस मामले में कि जितना जल्दी हो सके GST को लगाना है एक जो आखरी सवाल एक layman की हैसियत से मेरे दिमाग में आ रहा है कि जन जागरूपता कैसे पहलाएंगे माली जी किसी को कोई इस बारे में कोई शक है या उसके confusion है तो ये सब चीजें आप जन जागरूपता कैसे पहलाएंगे लोगों तक कैसे पहुँचेंगे कि हम ये हैं हम ये कर रहे हैं और आपको ऐसा नहीं करना है कोई confusion के जरूरत नहीं है दिखिए इसके लिए हम IT के modules मनाएंगे छोड़े-छोड़े modules जिसमें question answer के रूप में ये सब question के जवाब होंगे तो अगर कोई भी आदमी internet search करेगा तो भी उस पर मिल जाएगा उसके अलावा IT में मान लोगो नहीं पहुच पाता है तो हर जगह पे हम लोग meeting करेंगे छोड़े-छोड़ी meeting भी छोड़े-छोड़े सेरों में फिर newspaper advertisement के द्वारा भी हम इसका परचार करेंगे और उसके अलावा हम एक call center बनाएंगे state level पे और central level पे भी तो हर state में एक बहुत बड़ा call center होगा जिसमें 24 by 7 किसी को भी कोई question है GST के उपर तो call center में phone करके पूछ पाएंगे इस तरह का call center बनाने का भी प्रावदान हम कर रहा है और GSTN की जो अमारी IT system है उसका एक अलग call center बनेगा कि किसी को अगर मान लो return file करने में दिक्काद आ रही है किसी को समझ में नहीं आ रही है कि कौन सा चरितारत कर रहा है अभी हम बात सीद कर रहे थे डॉक्तर हसमुकर्या से जो कि या राजस विसरचिय भी बहुत बहुत दनहे वाद नमसकार कि यहां पर मैं बात करता हूं कि अभी तक जो हमारा टैक्स सिस्टम था या कह लूँ प्रिजेंट टैक्स सिस्टम कहूं प्रिजेंट टैक्स सिस्टम मतलब जेश्टी वाला नहीं है ठीक है तो जो नॉन जीएश्टी आ कह सकता हूं है प्रिजेंट तो अभी रहा ही नहीं तो नॉन जीएश्टी जो हमारा टैक्स सिस्टम था वो क्या था उसे समझने का प्यास करते हैं मान लेते हैं को यह प्रोड़क्ट एक्स है इसे बेचा जा रहा है कहां पे लखनव से मा पांजेश्टी सिस्टम था उसके तायत 1000 की कीमत पे वयट कितना लगेगा वयट मान लेते हैं लग रहा है 10% का तो 10% का वयट लए आया 1000 पे तो यह कितना हो जाएगा 100 रुपए हो जाएगा तो कानपुर में जो यह समान पहुंचेगा तो कितना रुपए उसको पे करना प रुपय का है जो भी वेक्ति इसको बेंच रहा है वो अपना मार्जिन इसमें रखता है प्रॉफिट मार्जिन एक जार रुपय का रखता है तो यह कितने का हो जाता है 2100 का जब प्रोड़क्ट न्यू डेली में बेचा जाएगा तो इस पे लगता था CST मतलब Central Sales Tax माल लेते हैं उसकी जो दर थी 10% है तो अगर 10% निकालें कि 100 का तो कितना जाएगा 210 रुपय तो यह जो वेक्ति यहां पर न्यू डेली वाला होगा वो कितने में खरीदेगा 2100 रुपय तो उसकी कीमत ही है और 210 रुपय टैक्स भी भरेगा तो टोटल कितना हो जा लेकिन जब उसने स्टेट पार किया यूपी से दिली में गया तो वहाँ पे CST लगा 10% का 210 रुपय और यह 210 रुपय उसकी कीमत हो जाती है प्रोड़क्ट की न्यू दिली पहुंचते पहुंचते हैं लेकिन अगर हम बात करते हैं GST सिस्टम तो यह कैसे काम करता है सेम प् ठीक है 1000 रुपय का यह है सबसे पहले वही करते हैं कि लखनव से कहां पर बेचा जाता है कानपूर में कानपूर में अगर बेचा जाता है यह आपका 1000 रुपय कीमत है तो इस पे आपका लगेगा क्या C GST लगेगा C GST का मतलब समझ गये होंगे माल लेते हैं 5% है तो कितना हो जाएगा 50 रुपय और इस पर क्या लगेगा इस सेंट्रल का तो GST लग गया स्टेट का भी GST यहां पर लगा C GST तो इसकी भी दरह माल लेते हैं 5% है भी कितना हो गया 50 रुपय तो टोटल कितना टैक्स भरना पढ़ गया 100 रुपय बात वही हो जाती है कानपूर में प्रोड़क्ट कितने का पहुंचता है 1100 रुपय का उपलब्द होगा लेकिन यही प्रोड़क्ट अगर कहां से बे प्रोड़क्ट को बेचेगा आगे फरवर्ड करेगा न्यू डेली में तो अब पहले क्या लगता था CST लगता था यहां पर क्या लगेगा अभी हमने देखा था कि एगर हम एक राज से दूसरे राज के अंदर गद ट्रेड करते हैं तो वहां पर क्या लगता है IGST लगता ह त tablespoons 2300 दो सपर dedicated की दोनों में कोई अंतर नहीं आया सेम बात यहां भी है सेम बात यहां भी है बस tax का differenस है कैसे लग तो लेकिन यहां पे difference आपको देखने को मिलेगा, क्यों? क्योंकि यहां पे जो GST सिस्टम में यह व्यस्ता की गई है, कि यहां पे जो आपने C GST और S GST Pay किया है, इसे आप क्लेम कर सकते हैं, यहां पे यहां पे यह सिस्टम पहले ऐसा नहीं था कि अपने वैट को claim कर सकते हैं CST में लेकिन यहाँ पे अब आपने जो पहले CGST और SGST पे कर दिया था उसके तहट आप IGST में claim अपना कर सकते हैं तो अब यहाँ पे जो आपने पहले 100 रुपए पे किये थे tax के रुप में घट जाएंगे तो टोटल आपको कितना tax देना पड़ेगा 110 रुपए तो अब इसकी कीमत 2310 रुपए नहीं बलकी कितनी होगी 2210 रुपए में यह उपलब्ध होगा New Delhi में तो present system जो है GST का उसके हिंसाफ से देखा जाए तो वही वेस्तु जो 1000 रुपए से New Delhi तक चली थी कानपूर होकर 2210 रुपए में मिल रही है लेकिन अगर पुराने system को देखा जाए तो वही वस्तु 2310 रुपए मिल रही थी क्योंकि वहाँ पे ऐसा कोई claim करने वाला scene नहीं था मेरे ख्याल से एक simple example के तोर पे भी आपको समझ में कर दिया और यह वस्तु क्या थी है मैंने डिसाइड नहीं किया था तो अब यहां पर अलग-अलग वस्तु आप अलग-अलग tax lab बनाया गया ठीक है वह tax lab क्या है किसी वस्तु पर tax लगेगा ही नहीं किसी वह 5% लग या किसी पर वह क्या है समझने का प्यास करते हैं अब हम देख लेते हैं कुछ यहां पर जो अपडेटेड येस्टी रेट्स हैं वह क्या है कहां पर टैक्स लग रहा है कितना लग रहा है वह सारी चीजें जैसे यहां पर लिखा गया है कि गुवर्मेंट ने कुल 1211 आइटम्स को अलग- मैं बात कर लेता हूं कुछ ऐसी सर्विसेज जिनके उपर कोई भी टैक्स नहीं लग रहा है नो टैक्स यहां पर लिखा गया है वह आप देख सकते हैं गुट्स के बारे में बात करें जैसे फ्रेश मिट हो गया चिकन हो गया एक्स मिल्क बटर बटर मिल्क करड नैचुरल कोई भी टैक्स नहीं लग रहा है तो सर्विसेज कौन सी है जैसे होटल या फिर आप कोई लॉज लेते हैं जिसका जो टैरिफ है वह एक हजार रुपए से नीचे का है तो उस पर भी आपको कोई भी टैक्स नहीं देना है किसी भी तरह का टैक्स नहीं देना है ठीक है या फिर यहाँ पर क्या लिखा है, grant fathering services has been exempted under the GST, GST के अंदर अगत ये सारी services क्या है, exempt की गई है, मतलब इस पर कोई भी tax आपको नहीं देना है, तो सबसे पहला तो ये था no tax वाले कौन से goods of services हैं, तो इनको आप ध्यान से देखेगा, जो जादातर कहते हैं, जो GST है, वो जो 18 परसेंट वाला जो slab है, उसके अंतरगत लाया गया है, 18 परसेंट के अंदर ही जादातर वस्तों को cover किया गया, वो भी हम सब देखेंगे, और देखेंगे कितने आपके यहाँ पर tax slab बनाए गये हैं, ये भी आपके लिए एक important factor होगा, समझने के लिए, next मैं बात करूँ, त परसेंट का, परसेंट यहाँ पर tax कौन से goods पर लग रहा है, fish fillet, cream, skimmed milk powder, branded paneer, frozen vegetables, coffee, tea, spices, pizza, bread, rusk, साबू दाना, kerosene, cold medicine, stent, lifeboat, इसमें आप कुछीजों को ध्यान से देखेंगा, जैसे kerosene, cold medicine, इस पर कितना लग रहा है, इस पर लग रहा है, पांच परसेंट, ठीक है, यह मतलब exam में पूछा जा सकता है, tea and coffee, यह यह इस पर कितना लग रहा है, पांच परसेंट लग रहा है, जिस पर लग रहा है, जैसे transport services हो गई, railway, air transport, या फिर smallest restaurant औगरा हो गई, यह सब भी आपके पांच परसेंट वाली category में ही आते हैं, क्योंकि Karen का main input है, वो क्या है, petroleum है next हम देखते हैं कि जो tax lab है, वो कितने का है, बारा परसेंट का है, बारा परसेंट के तरगत कौन-कौन सी वस्तों हैं, जैसे frozen meat हो गया, meat products हो गया, अलग-अलग, butter हो गया, cheese हो गया, घी, dry fruits जो भी हैं, packed form में, annual fat, sauces, fruit juice, भुजिया नमकीन, यह सब बारा परसेंट के तरगत आइरुवेदिक मेडिसन, यह ध्यान रखेगा, आइरुवेदिक मेडिसन कितने में हैं, 12% के tax lab में इनको रखा गया है, अगर बत्ती, coloring, books वगयरा जो भी हैं, वो सब भी किसमें हैं, 12% में हैं, cell phones यह भी देखिए, किसमें हैं, 12% के अंतरगत ही इसको रखा गया है, 12% मे के अंतरगत हैं, 12% के service tax के अंतरगत वो आएंगे, यह जो GST होगा, यह 12% उन services पर लएगा, जैसे non-AC hotels होगे, AC नहीं, non-AC, और जिनकी tariff क्या होगी, 1000 रुपए से जादा हो, क्योंकि 1000 से कम वाले पर तो छूट है, कोई भी GST नहीं लग रहा है, ठीक है, आप business class का a ticket लेत हैं, वो 18% के tax lab के अंतरगत ही रखने का प्रयास किया गया है, और इसी के अंतरगत सबसे ज़्यादा, अगर आप से exam में question आता है, कि कौन से tax lab में सबसे ज़्यादा goods or services हैं, तो आप कहेंगे, 18% वाले के अंदर सबसे ज़्यादा goods or services रखी गई है, ठीक है, इसमें देख स books और steel products ये भी आपके 18% के अंतरगत ही आते हैं, printed circuit boards ये सब जो होते हैं, ये भी 18% के अंतरगत ही आएंगे, तो कुछ important है, ice cream वगएरा हो गए, जिनको आपको ध्यान रखना चाहिए, exam में पूछेगा, तो आप या अपने से आपको example देना होका 18% goods के अंतरगत कौन कौन स सकते हैं, ये आसान है याद रखना, camera, speaker, preserved vegetables हैं, ये ठीक है, fresh vegetables नहीं है, जो preserved करके रखेगी, वो vegetables है, mineral water, notebooks, steel products, printed circuit boards, monitor, ये सब आपके 18% के अंतरगत आते हैं, और services कौन कौन सी है, 18% के अंतरगत, AC वो सारे AC hotels, that's a liquor, liquor का मतलब मादक पदार्थ समसके हैं, कोई pay पदार्थ जो वहाँ पर सर्व किया जाता हो, telecom services भी किसके अंतरगत हैं, 18% के अंतरगत, मतलब जो हम बात करते हैं, phone से वो services हैं, वो सारी किसके अंतरगत हैं, 18% के अंतरगत हैं, IT services भी 11% पर हैं, branded garments and financial services जो भी हम use करते हैं, garments या financial services, वो सब भी किसके अंतरगत हैं, 18% के अंतरगत ही रखी गई है ठीक है तो services का ये example आप दे सकते हैं अगर exam में पूछा जाता है तो या फिर exam अगर ऐसे आता है भी है कि telecom जो services है वो कितने tax lab के अंदर है कौन से tax lab के अंदर है तो आप बताएंगे कि 18% के अंतरगत वो आती है next मैं बात करता हूँ 28% के अंदर कौन-कौन सी वस्तों आपकी सामिल की गई है इसके अंदर भी काफी वस्तों है जैसे हैं chewing gum हो गया molasses, chocolate वगरा हो गया या फिर पान, masala, paint, deodorant, saving cream मतलब इसमें अंतरगत जो आप luxury वाले वस्तों हैं या फिर आप कह सकते हैं कि सौंदर प्रसाधन वाली वस्तों है वो सारी वस्तों यहाँ पर रखी गई है या बड़ी बड़ी जो वस्तों है washing machine हो गया, ATM हो गया vending machine, vacuum cleaner, यह सब aircraft हो गया personal use के लिए आपको लेना है automobiles वगरा, 28% के अंतरगत automobiles वगरा भी या motorcycle वगरा भी आते हैं, तो यह थोड़ा सा ध्यान रखेगा automobiles या motorcycle हो गया washing machine, ATM machine, यह सब भी किसके अंतरगत है 28% tax के अंदर है और जो सौंदर प्रसाधन की चीज़ें जैसे आपका shampoo हो गया cream हो गया, यह सब किसके अंतरगत है यह सारा कुछ 28% के अंतरगत ही रखा गया है इसके अंतरगत services कौन कौन सी है जैसे 5 star hotel हो गया, race club betting हो गया स्तिनेमा हो गया, यह सब किसके अंतरगत है 28% tax के अंतरगत रखा गया है तो यह सबसे बड़ा या कह सकते हैं सबसे ज़्यादा GST का tax lab है इसके बाद कोई भी tax lab आपका नहीं है तो अगर हम देखें tax lab कितने है एक है 5% का एक है 12% का फिर है 18% का और फिर है 28% का तो total अगर देखा जाए तो यह 4 tax lab है और इसमें एक आपका no tax वाला भी है तो उसको भी अगर समलित कर लें तो 5 tax lab है no tax 5% 12% 18% और 28% इसको आप याद रखेगा सबसे ज़्यादा पुछा जाए किसमें वे वस्तुएं है तो आप बताएंगे 18% के इंतरगत वस्तुएं है ठीक है no tax के इंतरगत जो daily routine की वस्तुएं है जैसे fresh meat वगरा हो गया milk वगरा हो गया वह सारी चीज़ी नहां पर रखने का प्रयास किया गया है फिर 5% पर आ जाते हैं वहां पर हमने देखा था कौन कौन सी वस्तुएं थी 12% पर 18% पर जो daily routine के वस्तुएं होती है 28% में हमने देखा था जो luxuries related वस्तुएं है महेंगी वस्तुएं बड़ी वस्तुएं जो है 28% में है फॉर इक्जंपल अब बता सकते हैं motorcycle आटोम वाइल्स जो भी है aircraft बगारा personal use के लिए या फिर जो भी सुंदर प्रसादन के सामान है shaving cream after shave hair shampoo dye sunscreen cream यह सारी चीज़ें किसके अंतरगत आती है 28% के अंतरगत आती हैं तो यह है पूरा tax lab GST का जो अभी लागू हो चुका है और वीडियो से आप समझी गये होंगे कि अब इनका बटवारा कैसे होना है अगर राज्य सरकारों को लॉस होता है तो government ने क्या scheme चलाई है कि 5 साल तक 4 साल तक वह जो भी उनको लॉस होता है उसकी भरपाई करने का यहां पर प्रावधान रखा गया है तो यह सारी चीज़ें यहां पर पहले ही समझ गया होंगे और GST के rate भी आपको पता चल गए और मेरे ख्याल से जितनी information आपको चाहिए वह आपको मिल गई होगी आप exam आसानी से दे सकते हैं इसके उपर कोई भी question आएगा तो बता सकते हैं वह इससे जो ज्यादा information चाहिए होगी वह उन लोगों को चाहिए होगी जो CA बगारा कर रह किया है कि आपको अलग अलग sources से और बहुत ही अच्छे sources से समझाने का प्रयास कर सकूँ कि GST वाकई में है क्या कैसे काम करता है क्या कुछ यहाँ पर procedure follow किया गया है और क्या यहाँ पर भी जो updated यहाँ पर rates है GST के क्या है कि वस्तों पर कितना tax लग रहा है ठीक है तो अग फिर अगर आपको कोई बात नहीं समझ मैं तो भी आप कमेंट करके बताईएगा कि आपको यह बात नहीं समझ मैं कि यह ऐसा कह रहा है इसका मतलब क्या है ठीक है वीडियो कर पसंद आया तो लाइक करना ना भूलें और अपने दोस्तों को साथ बीसे जरूर शेयर करें जि हम मिलेंगे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए हैवा नाइस डी एंड बाई